बाइबिल हमें बताता है परमिश्वर सर्वसक्तिमान है फिर बाइबिल हमें ये भी बताता है कि परमिश्वर प्रेमी है और फिर भी महामारी ये बात कुछ समझ में नहीं आती जहें मसी मैं आरसी रहा है आपको इस वीडियो में स्वाइब करता हूँ आज मैं आंसर करने की कोशिस करूँगा जो सबसे बड़ा सवाल बाइबिल क्रिस्टिनिटी के उपर में लोग उठाते हैं वो ये है देखो आपका वच्चन कहता है परमिश्वर सर्वसक्तिमान है फिर बाइबल बताता है God is all loving He is almighty He is all loving Bible claims फिर भी evils इस प्रिथिवी में है evil से मतलब कि पीरा है बुराई है तो ये बात कुछ समझ में नहीं आता है क्यों समझ में नहीं आता है क्योंकि परमिश्र अगर प्रेम करते हैं तो ये सारे चीजों को होने नहीं देना चाहिए ये जितना भी पीरा है तकलीफ है ये सब को हटा देना चाहिए क्योंकि वो प्यार करता है तो इसलिए वो अच्छा को कर देना है और दूसरा उसके पास में सामर्थ है तो करना है तो ऐसा नहीं करते है तो इसलिए लोग समझ नहीं पारते है आईए हम इस सवाल को हम और थ नेचरल इवल्स, मॉरेल इवल्स से मतलब है कि जो रेप हो गया, चाहे वो मर्डर हो गया, या लूट पार्ट, या हत्या, जो भी बुरा इनसान करता है, तो उसको मॉरेल इवल्स के कहा जाता है, फिलोसोफिक के लिए, और दूसरा नेचरल इवल्स, जो आर्ट्विक, फ्ल जब भी इस प्रकार के इवल्स आते हैं, तो लोग सवाल करते हैं, परमेशर ऐसा क्यों, अगर आप सर्वर सकती मानें, तो ये सब को हटाते क्यों ने, अगर आप प्यार करते हैं, तो ये सब को रोकते क्यों ने, ये सवाल लोग करते हैं, और जब परसनल लेवल पर जब आता है ये सवाल, तो और भी खतनाक हो जाता है, बहुत सारे लोग बेक्सलाइट हो जाते हैं, जब कैंसर जैसे बिमारी का सिकार हो जाते हैं, जब कोरोना वाइरिस से ग्राशित हो जाते हैं, तो बिलीवर्स भी बहुत सारे लोगों का बिश्वास हिल जाता हैं, इस सवाल क परमेश और ऐसा बुरा है क्यों ऐसे पीरा क्यों तो इसमें आप एक चीज़ को मान के चलते हैं कि there is a God अब ये belief system का अंदर में आपका अगर नहीं है कि आप नहीं मानते परमेश नहीं है तो आपका सवाल ही meaningless हो जाता है किसे meaningless हो जाता है मैं आपको बताता हूं कि दीखिये आप किसी चीज़ को बुरा कहते हैं तो इसका मतलब है कुछ अच्छा भी है और ये basis कहां पर निकलता है ये बुरा है ये अच्छा है कि there is a reference point यानि कि परमेश है जो कहता है ये अच्छा है और ये बुरा है तो एक moral law giver है यानि कि अच्छा और बुरा को बताने वाला है नहीं तो क्या है कि किसी के लिए rape अच्छा है किसी के लिए murder अच्छा है तो सभी का अच्छा ही अलग-अलग होता है तो इसलिए there is a moral law giver तो इसलिए आप उसके basis पर ही आप कह रहे हैं अगर उसी को आप deny करने जाएंगे तो क्या अच्छा बुरा कुछ नहीं है सब कुछ चलता है अप जानवर की तरह ही है no but there is a gone therefore our questions becomes very meaningful तो इसलिए परमेश्वर है तो अप फिर सफरी है तो इसको कैसे साथ में मिलाए प्यार और पीरा को कैसे साथ में हम समझ समझें कैसे इस चिसको हम समझ के एक साथ ले जाएं तो इसका जवाब मैं देना चाता हू सबसे पहले आपको समझना है कि परमेश्वर हमारे सवालों का जवाब नहीं देते कैसे लिए कि बुक अफ रोमा चाप्टर 14 वर्स 12 में कहता है God जो है हमारा सवालों का जवाब नहीं देता उटा हमें जवाब देना है क्यों कि ultimately God is the one who gives the life परमेश्वर नहीं जीवन दिया इसलिए उसका 100% right होता है कि जीवन को लेने का वे तो हम सवाल नहीं कर सकते जीवन देता भी है लेता भी है तो हमारा कोई right नहीं होता है कि हम सवाल करें लेकि वो सवाल कर सकता है हम पर सवाल कर सकता है तूने क्यों लिया क्योंकि तो जीवन भी नहीं दे सकता तू ले भी नहीं सकता। लेकिन परमेशुर वो अपने सवर रेटिंग में वो कुछ भी चीज परमेट करता है तो हम उसको सवाल नहीं कर सकते हैं। बचन बताता है। इवन आप देखोगे जॉब के लाइफ में। जॉब का अपना परिवार उससे बिचर गया। नेचरियल डिजास्तर से उसका प्रोपर्टी खतम होगे उसका फैमेली खतम होगे अपना सरीर घाओ सिर्ष से लेकर पाओ तक पुरा घाओ घाओ ऐसे में वो निराज हतास हो के परमेशुर से जाके सवाल करता है परमेशुर ऐसा क्यों। तो आप देखोगे अरोनिक के आप डिपेंट होता है कि उसने परमेशुर से सवाल किया बोलके अब वचन में देखोगे परमेशुर मीराकलेशली किसी को बचा के ले जाता है तो किसी को सफरिंग एलाव करता है तो वी केनाट अंडिस्टेंड वाइग गॉड दस सर्तिन तिंग्स इसलिए वचन कहता है the secret things belongs to God, थो सब ही चीज़े हम परमेशुर के बारे में समझ नहीं सकते हैं, हम उनके स्रिष्टी हैं एक पाफ साल के बच्चे को अपना पिता जो कुछ भी डिसीशन लेता है जो कुछ भी करता है उसको समझ में नहीं आ सकता है। उसको समझ में नहीं आ सकता है। उसको बुदास ने कहा परमेश्वर अगर इतना छोटा हो जाए कि मैं उसको पूरी तरीके से समझ जाओं तो वो मेरे आराधना के योग यह नहीं है वो परमेश्वर तो कुछ चीजें परमेश्वर के बारे में हमें समझ में नहीं आएगा तो इसलिए हम सवाल नहीं कर सकते लिए नहीं करना पूशन गॉद नंबर टू यहां में आप देखोगे कि यह पृतिवी में जो नेचिरल इवल्स अज रिजल्ट ऑफ ओरीजिनल सीन हमनों को बचन में दिखाए देता है अब जब बचन परते हो आदम और इप ने जब पात किया और उसका कर्स पुरा पृतिवी में आया यारी कि पुरा सिर्ष्थी में आया as a result death, sickness, all kinds of sufferings came into this world as a result of sinning. इंसान का disobedience के कारण इस्पृतिवी में कर्स आया त्यूंकि कर्स आने के कारण जो जो ओरीजिनल जो पोजिशन था उससे नीचे चला गया, उसका standard नीचे चला गया, इसलिए fallen world के रहता है, cursed world. 20 to 22 में देखने सामें क्या पता चलता है कि creation भी परमेश्वर की और, दर्द के साथ में गुहार लगा रहा है कि जो सरन से होकर वो जा रहा है, जो subject हो गया, decay के उपर में, वो redemption के लिए, दर्द के साथ में परमेश्वर की और देख रहा है, बचन केता है. तो इसलिए, as a result of living in this fallen world, pains and sufferings are unavoidable. यह होगा. तीसरा बात यहामें में क्याना चाहता हूं कि God is not only almighty, not only all loving, but he is all knowing. यहानि कि वो सारी बाते, शुरुआ से ही सब चीजों को पता होता है. तो इसलिए हमें कहानी का बीच का जो हिस्सा निकाल के, हम पूरा कहानी को हम समझ नहीं सकते हैं. Until and unless we see the big picture, something will be always confusing. तो God is all knowing, जो सब जानता है, हम सीमित हैं, तो हम पूरी बाते नहीं जानते हैं, तो हम सवाल नहीं कर सकते हैं परमेशर, because He is all knowing. तो उसका plan, उसका purpose को हम पूरी तरह किसे समझ नहीं सकते हैं, वो पुरा सिरिष्टी को रचने वाला, पुरा ब्रहमान को कंट्रोल करने वाला, वो सर्व ज्यानी परमेशर हैं, तो अब ये कोरोना को हम कैसे digest करें? देखिए, वाइरेस एक natural agent है, इवन आपका सरीर में बहुत सारा वाइरेस है, पृतिवी में बहुत सारा वाइरेस है, अगर वो ना हो तो इस पृतिवी में, बायलोजी के लिए ये कहा जाता है, अगर वाइरेस ना हो, तो वेक्टर इतना बढ़ जाएगा कि कोई जी नही सकता है, तो वाइरेस is essential for living, हाँ, आपको कभी-कभी कुछ चीज़े, फैटल हो जाता है, जैसे कोरोना वाइरेस, तो इसको लेकर हम, ये परमेशर का goodness के उपर में हम सवाल नहीं कर सकते हैं, तो इस सभी के बीच में, is there any hope? क्योंकि this all looks so scary and frightening to us, एसे समाई में जीना काफी मुस्की लगता है, पैसली प्रभू के बच्चे कैसे इस चीज़ेस को डाइजेस करें, कैसे प्रोसेस करें, तो मैं जवाब देना चाहता हूं कि परमेशर पर भरोसा करके, उसका प्रेम, उसके अच्छाई पर भरोसा करके, क्योंकि his goodness is seen in the cross of Kalvari, का हमारी जगे पर वे बलेदान होगे, सारे प्रथिभी का पाप को लेके करवरी, क्रोस में प्रभू येश्व मसी स्वयम, बलेदान होगे, तो इसलिए वो प्रोमिस करके गें, कि in the world you will have tribulation, इस प्रथिभी में आपको क्लेस आएंगे, लेकिन दिल मैं जीता हूँ, आप भी जीतोगे, ये प्रोमिस है परमिसर, suffering is a promise, but his presence is also promised, कि I will be with you till the end, और फिर से उन्होंने कहा क्या, कि मैंने जीता है, आप भी जीतोगे, तो इस आए प्रोमिसर, और फिर से future में क्या कहता है परमिसर, कि एक दिन सारा suffering को मैं मिटा दूंगा, ना दर आनंद ही आनंद, गले लगा कर सारे पिराओं को, दर्द को मिटा देगा परमिसर, तो ये promise है, तो उस promise और उनका nature, जो केता है, He is all-knowing, He is all-loving, तो उस पर हमें भरुसा करके चलना है, याद आके परमिसर वफाधार है, और वो आपके साथ में है, आप परमिसर के perfect will में हो सकते हैं, फिर भी आपको problems and trials आएंगे, लेकिन दिल छोटा ना करें, परमिसर आपके साथ में है, धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, God bless you.